नमस्कार दोस्तों, मैं अपने एक नई video में आप सभी का स्वागत करता हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है कि video को पूरा देखें और अंत तक देखें ताकि video में जो मैं बताना चाह रहा हूँ उसकी पूरी जानकारी आपको मिल सके। तो आज मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ कि जैसे कि आप लोग फ्लिपकार्ट पे सामान ख़रीदते हैं तो अभी सेल चल रहा है और इसमें ये मोबाइल ऑफ़र्स पे मिल रहे हैं। तो इसमें आपको एक मैं एग्जांपल दिखाना चाह रहा हूँ कि फ़्लिपकार्ट कैसे फेक प्राइस दिखाता है, लेकिन जब आप उसके एंड में जाओगे प्रोसेस करने के लिए पेमेंट पे तो वहाँ पे आपको उसका अमाउंट अलग नज़र आएगा। तो देखना, दिखाना चाहूँगा। फ्लिपकार्ट ऐप को मैंने ओपन कर लिया, ये ओपन हो गया। अब एग्जांपल के लिए मैं ले रहा हूँ, ये रियलमी का फ़ोन है। तो आप देख पा रहे हैं everything in new Realme G T Neo two, इसका प्राइस दिखाया है बाईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये और इसका जो एम आर पी है चौंतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। तो इनका कहने का मतलब है कि आपको ये बाईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये मिलेगा। लेकिन जैसे मैं इसको क्लिक करूँगा और इसके पेज पे जाऊँगा तो आप देख पा रहे हैं इकतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे और ये जो इसमें लिखा है get this for as low as तीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे, मतलब ये ऑफ़र के साथ मैक्सिमम आपको तीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे का मिलेगा। तो मैं फ़्लिपकार्ट से ये पूछना चाहता हूँ कि अगर ये तेईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का नहीं है तो फिर ही तो फिर आपने इसके फ्रंट पेज पे उसके ऑफ़र की लिस्टिंग क्यों कर रखी है? और मैं आपको एग्जांपल के लिए इसको ऐड टू कार्ट करके भी दिखाऊंगा। ये मैंने ऐड टू कार्ट कर दिया, गो टू कार्ट पे जाऊंगा। आप ये देखो इकतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे, प्लेस ऑर्डर पे जा रहा हूँ मैं, ठीक है, कंटिन्यू करूँगा, इसके कंडीशंस को एक्सेप्ट करेंगे और आप, आप देख पा रहे हैं कि ये इकतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे का मिल रहा है। और ये जो ऑफ़र है येस बैंक के कार्ड पे ऑफ़र है, मतलब येस बैंक का कार्ड होगा तो उस पर आपको एक हज़ार कम का मिलेगा, तीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे का मिलेगा। तो ये फ़्लिपकार्ट ऐसा क्यों करता है और फ़्लिपकार्ट को ऐसा नहीं करना चाहिए। इससे ग्राहक भ्रम में रहते हैं और उनके साथ धोखा होता है, जो कि नहीं होना चाहिए। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों को मेरी बात समझ आई हो तो कमेंट में लिखकर बताएं कि ऐसा होना चाहिए नहीं होना चाहिए। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि video को देखने के बाद चैनल को सब्सक्राइब करें, video को लाइक करें और शेयर करें। आप सभी का video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।